नियोन बैटरी देश का एक जानामाना ब्रैंट अपने सब देश्वासियों से अपील करता है स्टे हो स्टे से उत्राखंड में बड़ी संख्या में प्रवासी लोगों के आने का सिल्सला शुरू हो गया है बस और ट्रेन के जरिये लाखों उत्रा खंडियों के पहाल लोटने की उमीद है ऐसे में मुख्यमदिर त्रिवेन सिंग रावत का एक बयान सुर्खियों में है दावा किया जा रहा है कि सियम रावत ने दो लाख से जादा वापसी करने वाले प्रवासियों में पच्चीस हजार कोरोना संक्रमित होने की बात कही है जिस पर अब कॉंगर्स से सरकार को घेड़ना शुरू कर दिया है कॉंगर्स के प्रदेश अद्यक्ष प्रीतरम सिंग ने जैब भीम टीवी से बात करते वे काये कि सरकार आकड़ों और कुरोना रोकताम को लेकर अजीब अजीब बयान जारी कर रही है वही सरकार की तरफ से कई अलगलग बयान प्रदेश में असमन जस पैड़ा कर रहे है कॉरंटीन को लेकर भी कॉंगर्सर देक्ष ने कई सवाल भी उठाए है इसमें कही बार हो सकता है कही लोग कॉरोना से ग्रसित हो सकता है लेकिन ब्यवस्ता तो सरकार को करनी चाहिए कॉरंटीन की ब्यवस्ता सरकार को पहले तो जो बेस जहां पर लोग आ रहे हैं पर बेस पर करनी चाहिए अगर हमाँ ओवरफ्लो हो जाए तो डिस्ट्रिक हट्वाटर पर करनी चाहिए तो तैसील अस्तर पर करनी चाहिए इसे सरकार ने तो परदानों के हाथों में जो उत्राखन को छोड़ दिया हम सरकार से आगरे करना चाहिए कि सरकार को निश्चित रूप से यह सुनिश्चित करना चाहिए कोरोना की इस महामारी में सरकार के तरफ से जो ब्यान आए उसमें भिन्नता ने गुए जाए और अगर भिन्नता होगी तो निश्चित रूप से उसके दुश्च परिनाम होते ह और अगर एक ब्यान आएगा तो उसके सकारात में परिणाम होते हैं इसलिए सरकार को चाहिए कि ब्यान जो है वो उसमें समरुपता बनाए रखे वहीं कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री पर हमलावार होते ही बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष भी खुल कर सामने आ गए हैं और होने जैभीम टीवी के इसी मुद्दे से जुड़े सवाल पर कहा कि जब खुद आला कवान राहूल गांधी अनाप चनाप बयान बाजी कर रहे हैं तो उत्तरा खंडी कॉंग्रेसी भी उससी रास्ते बर चल रहे हैं ये पार्टी के अताष नेता हैं जो एक रुपया भी कोरोना रहत के लिए नहीं देपाएं अनाप चनाप बयान बाजी में तो कॉंग्रेस के केंडरी नेता तो सबसे आगए हैं अभी हाली में इसे जो पर्देश में भी चुनाव दूर है लेकिन जिस तरह से युपक्ष्म वैटी कॉंगर सबसीदे मुक्रिमंद्री के हालिया फैसलों और कुरोना राहत पर लगातार जुबानी हमले कर रही है उसे लगता है कि मुद्दा लंबे समयक तक बुनाया जाएगा जैभीम टीवी के लिए आशिश्तिवारी के रेपोर्ट